हेलो मित्रों, आप सभी का हमारे YouTube चैनल studyOntrack पर हार्दिक स्वागत है। आज हम आपके लिए लाए हैं महाजनपद काल के कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों के तथ्यों पर हम आपसे चर्चा करेंगे, जो कि आपके आगामी परीक्षाओं के लिए काफ़ी फायदेमंद साबित होंगे। चलिए ठीक है, आज का सेशन शुरू करते हैं। उज्जैन का प्राचीन काल में क्या नाम था? तो उज्जैन का प्राचीन काल में नाम था आपका अवंतिका। ठीक है, छठी शताब्दी ईसा पूर्व में प्रारंभ में भारत का सर्वाधिक शक्तिशाली नगर या राज्य कौन सा था? तो वह था आपका काशी। उदयन, उदयन या वासवदत्ता की दंत कथा कहाँ से संबंधित है? तो आपके उज्जैन से संबंधित है। किस राजा ने पाटलिपुत्र नगर बसाया था? तो आपके उदयन ने जो है वो पाटलिपुत्र नगर बसाया था। मगध साम्राज्य का उत्कर्ष किस शताब्दी में हुआ था? तो यह आपका छठी शताब्दी ईसा पूर्व में मगध साम्राज्य का उत्कर्ष यानी स्थापना हुई थी। ठीक है, छठी शताब्दी ईसा पूर्व में 16 महाजनपदों के विषय में किस बौद्ध ग्रंथ से सूचना मिलती है? ठीक है, तो यह आपके अंगुत्तर निकाय से मिलती है। कहाँ से मिलती है? अंगुत्तर निकाय से। विश्व का पहला गणतंत्र वैशाली किसके द्वारा स्थापित किया गया था? ठीक है, किसके द्वारा स्थापित किया गया था? तो यह आपके लिच्छवी शासकों के द्वारा स्थापित किया गया था। प्राचीन श्रावस्ती का नगर विन्यास किस आकृति का है? तो आपका यह अर्धचंद्राकार है। मगध की राजधानी कौन थी, कहाँ थी? तो गिरिव्रज राजगृह थी। ठीक है, मालवा क्षेत्र पर मगध की सत्ता का विस्तार किसके शासनकाल में हुआ था? मालवा क्षेत्र पर मगध की सत्ता का विस्तार आपके शिशुनाग के शासनकाल में हुआ था। गौतम बुद्ध के समय का प्रसिद्ध वैद्य जीवक, ठीक है, प्रसिद्ध वैद्य जीवक किसके दरबार से संबंधित था? तो आपका यह बिंबिसा-, बिंबिसार के दरबार से संबंधित था। ठीक है, बिंबिसार आपका हर्यक वंश का संस्थापक भी था। 16 महाजनपदों के युग में मथुरा किसकी राजधानी थी? तो यह आपकी सुरसेना की राजधानी थी। चंपा, चंपा किस महाजनपद की राजधानी थी? तो आपके अंग की राजधानी थी। किस अभिलेखीय प्रमाण से राजा नंद का उल्लेख प्राप्त होता है? तो खारवेल का जो हाथी गुम्फा अभिलेख है वहां से आपके राजा नंद का उल्लेख प्राप्त होता है। ठीक है, मगध का कौन सा राजा सिकंदर का समकालीन था? तो सिकंदर का समकालीन था आपका घनानंद। यह कई बार प्रश्न पूछा भी जा चुका है परीक्षाओं में।
हर्यक वंश का अंतिम शासक कौन था? तो हर्यक वंश का अंतिम शासक आपका नागदशक था। दूसरे परशुराम का अवतार किसको कहा जाता है? तो महापद्मनंद को दूसरे परशुराम का अवतार कहा जाता है, ठीक है। शिशुनाग ने पाटलिपुत्र के अतिरिक्त, शिशुनाग ने पाटलिपुत्र, पाटलिपुत्र के अतिरिक्त दूसरी राजधानी किसको बनाया था? तो वैशाली को, ठीक है। भारतीय इतिहास में पहली बार किसने एक विशाल साम्राज्य की स्थापना की थी? तो था आपका महापद्म नंद। महापद्म नंद ने भारतीय इतिहास में पहली बार एक विशाल साम्राज्य की स्थापना की थी। किसके शासनकाल में महात्मा बुद्ध को निर्वाण प्राप्त हुआ था? यानी जब महात्मा बुद्ध की मृत्यु हुई थी तो उस समय शासक कौन था? तो आपका अजातशत्रु था। सिकंदर के हमले के समय उत्तर भारत पर किस एक राजवंश का शासन था? तो वह आपका नंदवंश का शासन था। किसके ग्रंथ में चंद्रगुप्त मौर्य का विशिष्ट वर्णन प्राप्त होता है? तो यह था आपका विशाखदत्त, ठीक है। 323 ईसा पूर्व में सिकंदर महान की मृत्यु हो जाती है, तो कहाँ होती है? बेबीलोन में, ठीक है। सिकंदर महान एवं पोरस की सेनाओं ने किस नदी के तट पे पड़ाव डाला था? यानी किस नदी के तट पर यह रुके हुए थे? तो आपके झेलम नदी के तट पर यह इनकी सेना रुकी हुई थी, ठीक है। प्राचीन भारत में पहला विदेशी आक्रमण, प्राचीन भारत में पहला विदेशी आक्रमण किनके द्वारा किया गया था? तो ये आपके ईरानियों के द्वारा किया गया था, ठीक है। पहला ईरानी शासक कौन था जिसने भारत के कुछ भाग को अपने अधीन कर लिया था? ठीक है, अपने अधीन कर दिया था, कर लिया था, तो वह था आपका डेरियस, ठीक है। तो आज हमने परीक्षा की दृष्टि से महाजनपद के इतिहास के महाजनपद के महत्वपूर्ण बिंदुओं पर चर्चा की। हमारा प्रयास है कि ऐसे ही और महत्वपूर्ण तथ्यों को लेकर आपके समक्ष प्रस्तुत हों, जो आपकी आगामी परीक्षाओं की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण है। अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, अपने मित्रों के साथ शेयर करें, साथ ही साथ बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द प्राप्त होती रहे और आपको ज़्यादा से ज़्यादा लाभ प्राप्त हो।
आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं, studyOntrack से जुड़ सकते हैं, जहां आपको महत्वपूर्ण क्विज प्रश्नों के साथ-साथ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर की पीडीएफ भी प्राप्त होगी। साथ ही साथ अगर आप हमें कोई सुझाव देना चाहते हैं तो हमारे ईमेल आईडी studyontrack3@gmail.com पर सुझाव दे सकते हैं। धन्यवाद।